हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं Mamta Dubey आपका स्वागत करती हूँ हमारे इस यूट्यूब चैनल selection mentor पर। फ्रेंड्स, हम लोग करेंगे 7 जून 2020 के Current Affairs का पंचनामा। इस पंचनामे में जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं आपके आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है। फ्रेंड्स, अगर आपके किसी भी तरह की जानकारी चाहिए या आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से संपर्क कर सकते हैं या फिर आप हमारे व्हाट्सएप नंबर से भी कांटेक्ट कर सकते हैं। सो फ्रेंड, चलते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन पर। फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा, हाल ही में the great Indian tea and snake story के लिए एशिया रीजन के कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरीज प्राइज 2020 से किसे सम्मानित किया गया? Option first Jhumpa Lahiri, second है अनीता देसाई, थर्ड है अमृता प्रीतम, फोर्थ है कृतिका पांडे। सो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है फोर्थ कृतिका पांडे जी। ये रही आपकी कृतिका पांडे जी। ये बहुत ही कम उम्र की भारतीय लेखिका हैं। इन्हें एशिया रीजन के लिए कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरीज प्राइज 2020 से सम्मानित किया गया है। और ये सम्मान इन्हें किस लिए दिया गया है? इनके जो स्टोरी है the great Indian tea and snakes, इस स्टोरी के लिए इन्हें ये सम्मान प्राप्त हुआ है। इस स्टोरी में है क्या? तो इसमें एक हिंदू लड़की और एक मुस्लिम लड़की के प्यार में पड़ने की कहानी है। इस स्टोरी के माध्यम से बताया जाता है कि कैसे ये दोनों युवा नफरत और पक्षपात के दौर में प्यार और अपने विचार को फैलाने की कोशिश करते हैं। लाइक आपने फिल्म देखी होगी केदारनाथ, उसी की तरह बिल्कुल इसकी स्टोरी है। कॉमनवेल्थ के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरीज पुरस्कार जो है इसकी शुरुआत हुई थी 2012 में इसकी शुरुआत हुई, ठीक है। और इस कॉमनवेल्थ से मतलब 2012 से जो कॉमनवेल्थ से अप्रकाशित जो सबसे शॉर्ट स्टोरीज होती है, सर्वश्रेष्ठ शॉर्ट स्टोरीज के लिए ये पुरस्कार दिया जाता है। और इसमें प्रत्येक विजेता को 2500 पाउंड धनराशि दी जाती है। ये लगभग 2.4 लाख मान लीजिए ये धनराशि होती है, ठीक है। यहाँ से फोर्थ ऑप्शन कंप्लीट होता है। ऑप्शन फर्स्ट पे चलते हैं। झुम्पा लहरी जी के बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं। झुम्पा लहरी, ये इन, इन्होंने एक उपन्यास लिखी है the lowland, the lowland, the lowland.
तो इस जो इनकी उपन्यास है दी लोलैंड, ये उपन्यास बुकर पुरस्कार में शामिल है, तो इस सूची में इसको शामिल किया गया है। झुम्पा लाहिड़ी जो है ये अमेरिका की लेखिका है। ठीक है, सेकंड है अनीता देसाई जी। तो अनीता देसाई जी हैं, ये विश्व में अंग्रेजी साहित्य का एक जाना पहचाना इनका नाम है। इन्हें पद्मश्री और 2014 में पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया, सॉरी पद्म भूषण से इनको सम्मानित किया गया है। इन्होंने बहुत सी रचनाएं लिखी हैं, where shall we go this summer, an eye to China, Coolie, a general general had his army, ये इनकी इनकी रचनाएं हैं, किताबें हैं। थर्ड में आप देखेंगे अमृता प्रीतम, ये आप इनको तो बहुत अच्छे से जानते होंगे। तो ये पंजाब राज्य से संबंधित है। ये पंजाबी भाषा की पहली कवित्री मानी जाती हैं। कौन? अमृता प्रीतम जी। इन्होंने लगभग सौ पुस्तकें लिखी, जिनमें जो सबसे ज़्यादा प्रचलित है वो आत्मकथा है, कौन सी? रसीदी टिकट। एग्जाम में कई बार पूछा गया है इसके बारे में। ठीक है, इन्हें भी साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है उन्नीस सौ सत्तावन में। साहित्य ज्ञानपीठ पुरस्कार भी इन्होंने प्राप्त किया है और सबसे बड़ा दूसरा पुरस्कार पद्म विभूषण से भी इन्हें सम्मानित किया गया है। सो, यहाँ से हमारा फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो किल हो जाता है। सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, किस राज्य की पुलिस बल ने तनाव और डिप्रेशन में, में डिप्रेशन को कम करने के लिए विशेष अभियान स्पंदन की शुरुआत की है? किसकी शुरुआत की है? स्पंदन, ये याद रखिएगा। ऑप्शन फर्स्ट है छत्तीसगढ़, सेकंड है गुजरात, थर्ड है हरियाणा, फोर्थ है पंजाब। सो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़, ठीक है। एक्चुअली में होता क्या है कि जो पुलिसकर्मी हैं वो लगातार ड्यूटी करते रहते हैं, जिसके कारण वो काफ़ी डिप्रेशन में चले जाते हैं और अपनी ड्यूटी है वो अच्छे से नहीं निभा पाते हैं और इस कठिन भरी ड्यूटी को करने के लिए वो डिप्रेशन में चले जाते हैं, जिसके कारण वो झगड़ा भी करते हैं आपस में, कभी-कभी अपने परिवार में भी अपने घर वालों से झगड़ा करने लगते हैं, खुद को हानि पहुंचा लेते हैं। तो इस वजह से छत्तीसगढ़ की पुलिस ने स्पंदन अभियान शुरू किया है। क्या होता है इस अभियान में? तो इस अभियान में तनाव दूर करने के लिए जो जवान होते हैं उनको योगा अभ्यास कराया जाता है, योगा कराया जाता है। तनाव से दूर रखने के लिए दिन में पाँच से एक घंटे लगातार उन्हें खेलकूद का आयोजन किया जाता है। और जो पुलिस अधीक्षक होते हैं आकस्मिक आके निरीक्षण करते हैं, उनकी समस्याओं को सुनते हैं। अगर कोई व्यक्ति यानी पुलिसकर्मी अवसाद में है तो उसको मनोचिकित्सक है उससे काउंसलिंग कराई जाती है, उनके मन के जो भ्रम है उनको दूर किया जाता है, उनकी कठिनाइयों को दूर किया जाता है। क्लियर? छत्तीसगढ़ के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। छत्तीसगढ़, इसकी जो राजधानी है वो है रायपुर। कौन सी है राजधानी? रायपुर। छत्तीसगढ़ की जो राज्यपाल हैं वो हैं अनसुईया अनसुईया उइके राज्यपाल हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल, भूपेश बघेल। ये आपको थोड़ा सा याद रखना है, राज्यपाल मुख्यमंत्री ये सब पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन देख लेते हैं गुजरात। गुजरात की राजधानी गांधीनगर है, गांधीनगर। राज्यपाल हैं आचार्य देव व्रत, मुख्यमंत्री हैं विजय रूपानी, रूपानी। हरियाणा आता है तो हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़। आपको सारी राजधानी याद रखनी है। सत्यदेव नारायण आर्य राज्यपाल हैं। मुख्यमंत्री हैं यहाँ के मनोहर लाल खट्टर जी। ठीक है, पंजाब में आते हैं। पंजाब की राजधानी चंडीगढ़, यानी दोनों जगह की राजधानी क्या है? चंडीगढ़ है। वी सिंह बदनौर, बदनौर राज्यपाल है और मुख्यमंत्री हैं कैप्टन अमरिंदर। ठीक है, ओके। सो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण एनटीसीए के आंकड़ों के अनुसार किस भारतीय राज्य में बाघों की सबसे अधिक मृत्यु हुई है? तो इसका ऑप्शन फर्स्ट है महाराष्ट्र, सेकंड है केरल, थर्ड है तमिलनाडु, फोर्थ है मध्य प्रदेश। इसका राइट आंसर है फोर्थ मध्य प्रदेश। एनटीसीए इसका फुल फॉर्म क्या है? नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी। इसका जो हेडक्वार्टर है, हेडक्वार्टर है इसका नई दिल्ली। ठीक है, और इसके जो environment minister और the chairman of NTCA के हैं वो हैं प्रकाश जावड़ेकर जी, प्रकाश जावड़ेकर जी। ठीक है, ये एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं और चेयरमैन भी हैं एनटीसीए के। तो एनटीसीए ने जो अभी हाल ही रिकॉर्ड दिए हैं दिए हैं इन आठ वर्षों में देश के बाघों के बारे में, तो बताया है एनटीसीए ने कि आठ वर्षों में देश में 750 बाघों की मौतें हुई हैं, जिनमें से तीन सौ उनहत्तर जो बाघ की मृत्यु हुई है वो प्राकृतिक कारणों से हुई है, अपने आप बीमारी की वजह से या किसी कारण से मरे हैं। और वन हंड्रेड सिक्सटी एट यानी एक सौ अड़सठ जो मौतें हैं वो शिकार, जो अवैध रूप से शिकार किए जाते हैं टाइगर के, उनके लिए हुए हैं। आप यहाँ पर देख रहे हैं प्रकाश जावड़ेकर जी, ये minister of environment forest and climate के हैं। ठीक है, अब आप थोड़ी सी जानकारी लेते हैं मध्य प्रदेश की। और मध्य प्रदेश की राजधानी आपको पता होनी चाहिए। तो मध्य प्रदेश की राजधानी आपको क्लियर पता है, इसकी राजधानी भोपाल और इसके प्रेजेंट टाइम के मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ जी। ठीक है, दूसरा आपका ऑप्शन फर्स्ट है महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र की राजधानी क्या है? मुंबई और राज्यपाल है भगत सिंह कोश्यारी, मुख्यमंत्री हैं उद्धव ठाकरे, जो अभी काफी अभी उनका चुनाव हुआ था हाल ही में, काफी प्रसिद्ध रहे हैं उद्धव ठाकरे जी। सेकंड है केरल। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम, राज्यपाल है आरिफ खान जी और मुख्यमंत्री हैं पिनारई विजयन। तमिलनाडु बसता है तो तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई और राज्यपाल है बनवारी लाल पुरोहित और, और मुख्यमंत्री हैं इसके के पलानीस्वामी। तो ये क्लियर हो जाता है यहाँ से। थर्ड क्वेश्चन भी हमारा समाप्त होता है। फोर्थ क्वेश्चन है कि किस संगठन ने पीपीई पहनने वालों की मदद के लिए समेरू पीएसीएस नामक उपकरण विकसित किया है? ऑप्शन आपके सामने है। फर्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ, सेकंड है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ, थर्ड है रक्षा अनुसंधान विकास संगठन डीआरडीओ और ऑप्शन फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। सो फ्रेंड्स, आपको राइट आंसर बताना है। इसका राइट आंसर है थर्ड, रक्षा अनुसंधान विकास संगठन डीआरडीओ। डीआरडीओ का फुल फॉर्म है डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, सेमेरू पैक नामक ये जो उपकरण है ये डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन यानी डीआरडीओ ने विकसित किया है। और डीआरडीओ एक सरकारी संगठन है जो मुख्य रूप से भारतीय जो सैन्य बल है, जो सैनिक है, उनके लिए ये रिसर्च करता है। और इसी ने ही अभी हाल ही में जो कोरोना बीमारी फैली हुई है, तो इस घातक बीमारी में ये जो डॉक्टर हैं, डॉक्टर इस किट को पहनते हैं पीपीई। तो इस पीपीई किट को पहनने से उन्हें काफ़ी सफोकेशन होता है, उनको काफ़ी प्रॉब्लम होती है सांस लेने में, पसीना बहुत आता है, दिक्कत होती है। तो इस दिक्कत को, उनकी प्रॉब्लम को समझते हुए डीआरडीओ ने व्यक्तिगत रूप से वायु संचलन प्रणाली विकसित की, जिसका उपयोग पीपीई के अंदर किया जाता है, जो कि एक छोटे से बैग के रूप में आप यहाँ देख रहे हैं, छोटे से बैग के रूप में होता है। इसका वजन भी ज़्यादा नहीं होता है, लगभग 500 ग्राम होता है। इसको आराम से बैग में टांग देते हैं और ये सांस लेने में मदद करती है। ठीक है, इससे प्रॉब्लम भी नहीं होती है और आसानी से सांस ले सकते हैं। तो इसका क्लियर हो गया आपको कि पीपीई पहनने वालों की मदद के लिए समेरू पैक्स नामक उपकरण विकसित किया है। वो किसने किया है? रक्षा अनुसंधान विकास संगठन यानी डीआरडीओ ने। क्लियर हो गया।
यहाँ पर थोड़ा सा देख लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ, तो इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? जिनेवा में है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ का जो मुख्यालय है वो वाशिंगटन यानी कि अमेरिका में है, डीसी में। सॉरी, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन आईएलओ का जो मुख्यालय है वो जिनेवा में है और सेकंड अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ का मुख्यालय वो अमेरिका में है। रक्षा अनुसंधान विकास संगठन डीआरडीओ का मुख्यालय आपको पता होना चाहिए, ये है न्यू दिल्ली यानी नई दिल्ली में, ठीक है, दिल्ली में। सो यहाँ से समाप्त होता है क्वेश्चन। क्वेश्चन फोर फिफ्थ में पहुंचते हैं। पांचवा क्वेश्चन है, वाहन मित्र योजना किस राज्य की पहल है? तो ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। फर्स्ट है राजस्थान, सेकंड है आंध्र प्रदेश, थर्ड है सिक्किम, फोर्थ है आपका आंसर दिल्ली। सो फ्रेंड्स, इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा है? वाहन मित्र योजना किस राज्य की पहल है? आंध्र प्रदेश की। ओके, क्लियर हो गया, आंध्र प्रदेश की पहल। अब हम लोग थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं कि आखिर ये वाहन मित्र योजना है क्या। तो वाहन मित्र योजना की जो शुभारंभ करने वाले हैं वो हैं chief minister Y S Jagan Reddy ji, ठीक है। वाई एस जगन रेड्डी जी ने इसका शुभारंभ किया। आंध्र प्रदेश सरकार ने अभी हाल ही में जो कैब चालक हैं, जो टैक्सी चालक हैं, ऑटो चालक हैं, तो इनकी मदद के लिए दस हजार रुपये वार्षिक रूप से देने का प्रावधान किया है, यानी दस हजार रुपये की वित्तीय सहायता प्रदान करने की घोषणा की है। और इस घोषणा के तहत होता क्या है, जो ऑटो और टैक्सी चालक हैं इनको बीमा प्रीमियम लेने में, लाइसेंस शुल्क जमा करने में या आवर्ती खर्चा पूरा करने में काफ़ी मदद मिलती है। इसलिए इन्हें दस हज़ार रुपये वार्षिक भत्ते के रूप में आंध्र प्रदेश सरकार प्रदान कर रही है, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर भी आपको पता होने चाहिए, इन्होंने ही शुभारंभ किया, वो है वाई एस जगन रेड्डी, ठीक है। ऑप्शन फर्स्ट में पहुंचते हैं, राइट आंसर आपको पता चल गया ना, आंध्र प्रदेश। ऑप्शन फर्स्ट राजस्थान, तो राजस्थान की जो राजधानी है वो है जयपुर और इसकी मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत जी, राज्यपाल हैं कलराज मिश्र। सेकंड आपका आता है आंध्र प्रदेश, तो आंध्र प्रदेश की राजधानी कौन सी है? अमरावती। आंध्र प्रदेश की राजधानी है अमरावती। मुख्यमंत्री अभी मैंने बताया है जगन रेड्डी, जगन मोहन रेड्डी जी हैं, इन्होंने ही शुभारंभ किया है इस वाहन मित्र योजना का। राज्यपाल हैं विश्वभूषण हरिचंदन।
सिक्किम, सिक्किम की जो राजधानी है वो है गंगटोक। कौन सी है? गंगटोक। इसके जो राज्यपाल हैं सिक्किम के वो हैं गगन सॉरी गंगा प्रसाद राज्यपाल हैं। और मुख्यमंत्री कौन है? प्रेम सिंह तामंग। दिल्ली, दिल्ली के तो आपको मुख्यमंत्री पता होंगे। दिल्ली की राजधानी, दिल्ली भारत की राजधानी है। मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री आपको पता है कौन है? जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल जी। और दिल्ली की जो नई एक तरह से चुनी गई है राजधानी वो नई दिल्ली है। इसके उपराज्यपाल हैं, उपराज्यपाल कौन है? अनिल बैजल जी। ठीक है, यहाँ से हमारे सारे क्वेश्चन समाप्त होते हैं, किल हो चुके हैं। सो फ्रेंड्स, अभी तक आपने जो देख, वीडियो देखा, अगर आपको ये पसंद आया है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स में, और आपकी कोई क्वेरी है या जानकारी आप चाहते हैं तो कमेंट्स भी कर सकते हैं। So friend, thank you for watching this video. Good bye, have a nice day, thank you.